नमस्कार दोस्तों आज है पंद्रे जुन आज पंद्रे जुन के करेंट अफेर्स को हम लोग कभर करने वाले हैं बिहार में यूनाइटिट किंग्डम को भगोलिक संकीत जी आई टैक से परमानित जर्दालू आम का पहला वानिजिक खेप निर्यात किया गया है तो बिहार में जो 2018 में जिसको जर्दालू आम को जी आई टैक परमानित किया गया था वो अभी हाली में यूनाइटिट अश्टेट को निर्यात किया गया है और यह बिहार के भागलपूर्च से निर्यात किया जाता है और इसको GI टेग प्राप्त है तब आएए इसके कोस्चन पहले लगाते हैं भारत ने जून 2001 कैस में किस राज के United Kingdom के भवगोलिक संकेत GI परमानित जर्दालू आमों के पहली वानिजिक खेप का निर्यात किया है तो इसका सहीन सरोगा C. बिहार राज अब बिहार के पिछले करेंट अफेर्स के बारे में हम लोग कभर करते हैं तो बिहार में कलराव उत्सव का आयोजन किया गया था पुर्बोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रीज बिहार के नालंदा जिला में बना है जो भी राजगीर में इसकी सुरुवात हुई है नितिन गड़कडी ने बिहार के कोईलवर पूल का उद्घाटन किया है बिहार देश का पहला राज बनने के लिए तैयार है जिसमें हरित उर्जा कुसल सहर बना है और यह बहुत इंपोर्टेंट है याद रखेगा तिरपूरारी सरन बिहार के नए मुख सचीव वने है तो यह सभी फेक्ट आप लोग बिहार से रिलेटेड याद रखें अब मैप में कहा है बिहार तो यहां देखिए मैप में यह बिहार है यह मैप में बिहार है और याद रखेगा अंतराष्टी सीमा की बात करें तो यहां एक नेपाल से बिहार की सीमा लगती है आएए अब इसके और भी कुछ डीटेल्स के बारे में जानते हैं बिहार की बात करें तो अभी मुख मंत्री जो है नितीश कुमार है और राजपाल की बात करें तो फल्गुच वुहान है और बिहार की बॉंडरी की बात करें तो वह तीन राजियों से लगती है उत्तरपर्देश, जारकंड और बेश्ट बंगाल से और बिहार में total 38 जिले हैं लोग सभा सीट की बात करें तो 40 सीट राज सभा की 60 सीट और बिधान सभा की 243 और बिधान पारसत की 75 सीट चीफ बिहार की बात करें तो बिहार में पटना में हाई कोट है और उसके Chief Justice की बात करें तो Sanjay का रोल है अभी हाले में ये सभी Factor बिहार राज से संबंदित थे तो इतना आप लोग याद रखिएगा चलिए हम लोग Next Question की तरफ चलते हैं अमेरिका और साओधी अरब के बीच शुरू हुआ Falcon Cloud 4 नामक अभ्यास इतना याद रखिएगा इसमें कि साओधी अरब, अमेरिका और साओधी अरब के बीच जो शुरू हुआ Falcon Cloud 4 अभ्यास शुरू हुआ एक अभ्यास अभी कर रही है अमेरिका सेना और साओधी अरब के सेना के बीच में जिसका नाम है Falcon Cloud 4 आईए इसे related question पहले लगाते हैं हाली में Falcon Cloud 4 नामक अभ्यास अमेरिका और किस देश के बीच सुरू हुआ है तो अमेरिका और इसका सहीर सरो जाएगा एक साओधी अरब के बीच ये हाली में सुरू हुआ है अब बात हुई है अमेरिका की सबसे पहले अमेरिका की बात किए तो ये हैं मैप में अमेरिका और अमेरिका की जो capital है वासिंग अटन डीसी है आप लोग याद रखेगा अगर currency की बात करें तो United State American Dollar है और President की बात करें जो बीडेन अभी हाली में जो कि 46 में President है और Vice President की बात करें तो कमला हरीस है और अगर बात करें अभी अश्टेट की तो 50 अश्टेट है और एकामनमा अश्टेट जो है 51 अश्टेट जो है वासिंग गर्टन डीसी बनाने की योजना पारित कर दी गई है और भारत के भारत के ambassador की बात करें अमेरिका में तो वो है तरंजीद सिंग सिंधू तो यह है अमेरिका से अब हम लोग युनाइटेट अश्टेट की बात करें तो युनाइटेट अश्टेट सौरी साउदी अरभिया तो साउदी अरभिया है साउदी अरभिया की अगर केपिटल की बात करें तो रियाद है जो कि साउदी अरबिया के सबसे बरा सहर भी है और इसकी करेंसी की बात किया जाए तो रियाल है साउदी अरबिया का करेंसी जो है रियाल है और एक फिक्ट और जान लिजे साउदी अरबिया में ये पार जो देख रहे हैं ये रेट सी है और ये परसान गल्फ के बीच में साउदी अरविया अवस्थी थे इतना आप लोग याद रखिए अब नेक्स्ट कोश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं केंदर सरकान रहे वर्ष 2021-2020 में जल जीवन मीशन के ताथ आंध परदेश के केंदरिय अनुदान को बढ़ा कर 382.88 करोर रुप्या कर दिया है जो कि पहले 2021-2020 की बात करें तो 790.48 करोर रुप्य था तो जल जीवन योजना के ताथ जो कि ग्रामीन इलाकों में इसके जल की 2024 तक इसका लक्ष रखा गया है पूड़ा करने की आईए कोस्चन लगाते केंदर सरकार ने वर्ष 2021-2020 में जल जीवन मीशन के ताथ कि सराज को केंदरिय अनुदान बढ़ा कर 31.88 करोर रुप्य कर दिया जो कि 2021-2020 में 790.48 करोर रुप्य था इसका सहियन सरोगा C. अंध पर्देश राजस्थान सरकार ने वैदिक सिच्छा का और संस्कार बोड की अस्थापना करने का निर्णे लिया है तो अब राजस्थान अब ये वैदिक सिच्छा है क्या वैदिक सिच्छा है बैदिक सिच्छा और संस्कार बोड इसके तहट बताया जाएगे कि बैदिक से कैसे related है साइस को उसके अधारित पढ़ाया जाएगा आईए question पहले लगाते हैं जून दो हजारे कैस में किस राजे ने चार पांच महीने के भीतर वैदिक सिच्छा और संस्कार बोड की अस्थाप पित करने का निर नहीं लिया है इसका सहीद दरोगा भी राजस्थान सरकार में आईए हम लोग पहले मैप में देखते हैं राजस्थान का है ये देखिए मैप में है राजस्थान आईए हैसे जूरे हुए फैक्ट को भी हम लोग देखते हैं अब राजस्थान की बात हुई है इसका फोर्मेशन हुगा था 30 मार्च 1989 अगर राजस्थान की केपिटल की बात करें तो जैपूर में है जो की सबसे बड़ा सहर भी है राजस्थान में 33 जिले हैं लोग सभा की सीट की बात करें तो 25 सीट है राजसभा की 10 सीट और विधान सभा का 200 सीट है और बोंडरी की बात की जाए राजस्थान जो की पांच राजों की सीमा से लगती है पंजाब, हर्याना, उत्तरपर्दिश, मधपर्दिश और गुजराब अगर हाई कोट की बात की जाए तो ये जोधपूर में है और इसके चीफ जश्टी कभी है इन्रजीत मोहंते राजस्थान के कुछ परसिद लेक के बारे में अगर बात की जाए तो पुसकर लेक है, सांभर लेक है, मन सागर लेक है और डैम की बात की जाए तो बिलासपूर डैम है, जो की बनास रिभर पर है, बनास नदी पर है माही बजाज सागर डैम है, जो की माही नदी पर है राना परताप सागर डैम है, जो की चमबल नदी पर है और जावी डैम है जो की जावी नदी पर है और कुछ नेशनल इंपोर्टेंट पार्क है जो की रहंतवोर नेशनल पार्क है डिसर्ट नेशनल पार्क है भरतपूर नेशनल पार्क है सरीशका नेशनल पार्क है और कुंबलगर नेशनल पार्क है डर्ण नेशनल पार्क है और ताल च्छापर सेनेचरी है और बेशी वायल लाइप सेनेचरी है तो ये फ्येक्ट आप लोग याद रखेगा राजस्थान से रिलेटर अब अमरिज सेन ने लिखी है होम इंधा वर्ल्ड नामक पुस्तक अम्रिज सेन के द्वारा लिखी गई है होम इंदा वर्ल्ड नामक पुस्तक अब कोश्चन लगाते हैं हाल ही में होम इंदा वर्ल्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है जिसका सहियन सरोगा अम्रिज सेन के द्वारा लिखी गई है home in the world पुस्तक IIT रोपर ने विक्सित किया है G1 वायू उपकरन अब G1 वायू उपकरन है क्या तो G1 वायू उपकरन जो है कि वायू को ये फिल्टर करेगी और जो भी गंदगी रहेगी उसको इस तरब से क्या करेगी बाहर कर देगी कुस्चन लगाते हैं किस IIT ने G1 वायू उपकरन का विक्सित किया है तिसका सहीन जोरोगा IIT रोपर IIT रोपर है कहाँ IIT रोपर याद रखेगा पंजाब राज में World Giving Index वर्स 2021 के रिपोर्ट के नुसार भारत दुनिया भरक ने किस अस्थान पर है तो याद रखेगा भारत जो World Giving Index में है ये 14 हमें अस्थान पर है पहले अस्थान की बात करें तो पहले अस्थान में अगर बात की जाए तो ये है इंडोनेसिया है याद रखेगा इसकी केपिटल क्या है इंडोनेसिया की जकारता इतना आप लोग याद रखिएगा IDFC फर्ष्ट बैंक ने घर घर रासन कारिकरम की शुरू करने की घोसना की है किस बैंक ने घर घर रासन कारिकरम शुरू करने की घोसना की है तो याद रखिएगा IDFC बैंक IDFC First Bank जो कि जिसका एकाउंट है IDFC First Bank में उनको घर-घर रासन पहुचाने का काम इनके करमचारी के द्वारा किया जाएगा अब इनका इसकी अस्थापना कब हुई तो अक्टूबर 2015 इस भी को IDFC की अस्थापना ही थी हेटक्वाटर की बात की जाए तो हेटक्वाटर जो है मुंबई में है और MD अभी जो है भी बैदनात है तो इतना याद रखिएगा IDFC से राजस्थान सरकार सुरू करेगी मुखमंत्री, करोना, बाल, कल्यान, योजना तो आईए कोस्चन हम लगाते हैं बनड घटा राष्टिय उद्यान खबरों में है यह किस राज में इस्थित है ऐसे सबाल भी बहुत इंपोर्टेंट हो जाते हैं तो याद रखिएगा यह भी हाली में करनाटक राज में बहुत चर्चा में रहा है तो इस तरह से आज का सेशन समाप्त हो गया सुबह में मोर्निंग पांच बजे इस चैनल के माध्यम से करेंट अफेर आएगा और इसका पीडियाप राप करने के लिए डिस्किप्शन के नीचे अमारा टेलिग्राम का लिंक दिया हुआ है यदि वहां से आप नहीं लिंक से जुरू पाते हैं तो अर्थ एजुकेशन सेंटर सर्च करके टेलिग्राम में चैनल से जूर जाएगा वहां इसकी पीडियाप भी प्रोभाइड करा दी जाएगी आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जैहें